हेलो दोस्तों, नमस्कार। यदि किसी व्यक्ति के हाथ पैरों में दर्द होती है, मसल्स में दर्द होती है, पूरे बदन में दर्द होती है, चाहे वह दर्द नर्व पेन हो, मसल्स पेन हो, बॉडी पेन हो या किसी भी प्रकार का दर्द हो, जब वह व्यक्ति कॉमन मेडिसिन का यूज करता है और उन मेडिसिन से दोस्तों कोई खास रिजल्ट नहीं मिल पाती है, हम सीधी सीधी बात करें तो उन दवाओं से ठीक नहीं हो पाती है, तो दोस्तों हमें यह पता नहीं चलता है कि आखिरकार हमें करने की क्या ज़रूरत है। दोस्तों जब कभी हम बीमार पड़ते हैं या हमारे शरीर में कहीं दर्द होती है, नसों में दर्द होती है, तो नॉर्मली हम अपने गांव कस्बों से दवाएं ला करके यूज़ करते हैं और उससे दोस्तों बेस्ट रिजल्ट नहीं मिल पाती है। तो किसी अच्छे से डॉक्टर के पास जा करके जब हम अपने बॉडी का चेकअप करवाते हैं तो डॉक्टर एक मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, जिस मेडिसिन का नाम है दोस्तों nurokind g tablet. दोस्तों आज की इस वीडियो में इस टैबलेट से रिलेटेड कई ऐसे जानकारी लेंगे और इसी जानकारी में आपको पता चलेगा कि जब हमारे पैर में, हाथ में, नसों में, बॉडी में किसी प्रकार का दर्द हुआ, मैंने दवा लिया और वो दर्द ठीक क्यों नहीं हुआ, इस टैबलेट की जानकारी लेते हुए भी ये जानकारी आपको मिलने वाली है। सो दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू, और वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल पे नए हैं, इसी प्रकार से इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बाकी दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं nurokind g tablet के ऊपर। दोस्तों यह जो nurokind g tablet है ये दो दवाओं के कॉम्बिनेशन को मिला करके तैयार किया गया है। सबसे पहला कॉम्बिनेशन है गाबापेंटिन, दूसरा कॉम्बिनेशन है मिथाइल कोबालामिन। दोस्तों यह जो गाबापेंटिन है यह एंटी एपिलेप्टिक ड्रग होती है दोस्तों, जो कि हमारे नर्व में जो कैल्शियम चैनल होती है उसे मॉडरेट करने का काम करती है और हमारे नर्व को मजबूती प्रदान करती है, जिससे कि नसों में दर्द होना, पैरों में दर्द होना, नसों में झुनझुनी होना, हाथ पैर का कांपना, ये कई ऐसे कंडीशन है उसमें कारगर रिजल्ट देता है। नेक्स्ट हम बात करें मिथाइल कोबालामिन की, तो यह विटामिन बी ट्वेल्व का ही एक रूप है। दोस्तों यह हमारे नर्व को मजबूत करती है, उसे मजबूती प्रदान करती है, उसे ताकत प्रदान करती है, जिसकी वजह से जब हमें नसों में दर्द होती है, नसों में झंझनाहट होती है, हाथ पैर कांपते हैं, पैर में दर्द होते हैं, उन सारे दर्द में यह बेहतर रिजल्ट देती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों, जब हमें कॉमन बीमारी होती है, जब हमें कॉमन हाथ पैर में दर्द होती है, नॉर्मल मेडिसिन लेते हैं, उससे आराम क्यों नहीं मिलती है, और जब हम डॉक्टर से दिखवाते हैं, बेहतर तरीके से ट्रीटमेंट करवाते हैं तो हमें आराम मिल जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों इसका जो यूज होता है, मेन यूज डायबिटिक न्यूरोपैथिक में होती है। अब समझते हैं डायबिटिक न्यूरोपैथिक होता क्या है। दोस्तों डायबिटिक न्यूरोपैथिक वह है जब किसी भी इंसान का ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाती है यानी मधुमेह रोग का शिकार हो जाता है, तो वैसे मरीज में हाथ पैर में दर्द होना, हाथ पैर का खिंचना, हाथ पैर का कांपना, ये कई ऐसे कॉमन फैक्टर्स हैं जिसे देखा गया है। और जब डॉक्टर पेशेंट का डायग्नोसिस करते हैं, कुछ ब्लड टेस्ट करते हैं, तो उसका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाती है, जिससे कि हमें पता चलता है कि व्यक्ति के अंदर ब्लड शुगर लेवल बढ़ा हुआ है और इस व्यक्ति को जो दर्द हो रही थी वो कॉमन दर्द ना होकर के डायबिटिक न्यूरोपैथिक वाली दर्द थी और डॉक्टर उसके अकॉर्डिंग दवा चलाते हैं और मरीज को बेहतर आराम मिलती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने जाना इस टैबलेट का यूज डायबिटिक न्यूरोपैथिक में होती है। दूसरी चीज़ें जो लोगों में कॉमन बीमारी देखी जा रही है वह है दोस्तों साइटिका। साइटिका एक वैसा पेन है जो कि हमारे कमर से दर्द स्टार्ट होता है और हमारे पैरों तक जाता है। वो दोस्तों दर्द होती है साइटिका का। मेनली मेनली इसमें होता क्या है कि हमारे कमर से लेकर के पैरों तक एक नस होता है जिसे हम, हम साइटिका, वो साइटिका नस ही होती दोस्तों जो कि दब जाती है और वही पेन हमें होता है, उसे ही हम साइटिका बोलते हैं या साइटिका पेन बोलते हैं। उस कंडीशन में भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों हाथ पैर का अपना, हाथ पैर में दर्द होना यानी बॉडी मसल्स में कहीं भी दर्द होना, मसल एक्सट्रैक्शन करना, ये कई ऐसा कंडीशन है जिस कंडीशन में इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। हम बात करें इस टैबलेट के डोज के बारे में तो नॉर्मल व्यक्ति जो इसके डोज लेंगे पर डे एक टैबलेट एट बाय टाइम लेनी होती है। जो नर्व का स्पेशलिस्ट डॉक्टर होते हैं वो इसका रिकमेंडेड ज़्यादा करते हैं और इसका इस प्रकार से डोज लेने से मरीज को बेहतर आराम मिलती है। अब हम बात कर लेते हैं इसका कुछ कॉमन साइड इफेक्ट के बारे में जो कि आपको पता होना वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसा कि दोस्तों कोई भी मेडिसिन हम लेते हैं उसका कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट दिखता ही है। जब आप इस मेडिसिन को लेंगे तो आपको कुछ तो आपको कुछ कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिल सकती है, जैसे डिजीनेस होना, माउथ ड्राइनेस होना, नोजिया वोमिटिंग होना, मन अपसेट सा लगना, चक्कर आना, ब्लर विजन होना, ये कई ऐसे साइड इफेक्ट हैं जो कि कॉमन है, किन्हीं किन्हीं व्यक्तियों में देखी जाती है। अगर आपको किसी भी प्रकार का कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिलती है तो इस दवा का लेना बंद तो इस दवा को लेना बंद करना है तथा डॉक्टर से संपर्क जरूर करना है। बाकी दोस्तों इस वीडियो में मैंने ओवरऑल जानकारी दिया nurokind g tablet के ऊपर। I hope यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इसी प्रकार से इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियो चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बाकी दोस्तों मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।